भागपा के कद्दावर ने तो पुरु राश्ट्री अध्यक्ष राजनाथ सिंग ने आज डुम्राओं में सभा को सम्मोधित किया बक्सर लोक सभाच्छत्र के दीनारा और डुम्राओं में उनकी सभाएं प्रस्तावित थी डुम्राओं पहुंचे राजनाथ सिंग ने किसानों के लिए कई घोस्णाए की उन्होंने बताया अब किसान के अडिट धारक किसान को पांच वर्स के लिए एक करोर रुपे तक कारिण मिल सकेगा उन्हें जीरो परतिस्ट ब्याज परिया सुभ्या मुहिया कराई जाएगी जिन किसानों के लिए किसान सम्मानिर योजना शुरू की गई है उनकी जमीन पांच एकड़ हो या पांच एकड़ से जधिक अब सभी को छहाजार रुपे मिलेंगे या योजना सिर्फ इस वर्स के लिए नहीं अगले वर्स के लिए भी है राजना सिंग ने का कि हमारी सरकार का या लक्षे 2022 तक हर गरीब को छट मुहिया हो और उनके घर में खाना बनाने के लिए रसोई गैस उपलब्ध हो हम विकास के रास्ते पर है अगर आपने हमें सहयोग किया तो आने वाले समय में भारत विश्व गुरू बनेगा विश्व की पाँच महासक्तियों में भारत भी एक महासक्ति के रूप में उबरेगा सुनिये राजना सिंग की बाते देश मना दे के लिए आप लोगों से ओट मान रहा है मैं जानता हूँ और सुनी चौबे जी आप भी जानते हैं अच्छी तरह ये जिहारू प्रकृत के लेता है और मैंने देखा है कि कभी कभी इन्होंने अपने राजनेती का अफ्शित्व की भी चिंता नहीं की है लेकिन एदिक कोई जायल विशे है तो उस विशे को लेकर जायल मुद्दे को लेकर किसी भी हद तक को संगर्स करने को तयार बैने शेत्र की शमशाओं के बारे में भी मैंने देखा है भारत सरकार में भी बराबर मंत्रियों के उपर दबाव बनाना ताकि ये अधिक से अधिक के जंद्रिय परियोजनाएं उनके संद्रिय दर्वाचिन शेतर में पहुंच चके है यह बराबर अप्रेसना आपके अस्षिनी चौबेंजी की द्वारा होता है लेकिन जैसे मैंने कहा है यहाँ पर हम उनके लिए तो उट मांग रहे है लेकिन उस से भी आज़े बर करदेश बनाने के लिए उट मांग रहे है इसलिए मैं कह रहा है बराबर मंत्री को आपने काम करते हुए देका है और मोदी जी के दियंसर्ट में लगातार 5 वर्सों से इस सरकार को भी काम करते हुए लेग रहे हैं बैनो भाईयो मैं किसी प्रधानमंत्री की कोई आलूचना नहीं करना चाहता है चाहे वो किसी वीराजनीतिक पार्टी का क्यों नहीं हो और मैं यह भी नहीं कहना चाहता हूँ कि इसके पहले की सरकारों ने कोई काम नहीं किया है कोई भी सरकारों किसी भी राजिटिक पार्टी की सरकारों हर सरकार अपनी छमता के आधार पर कुछ नपुछ करती ही है किसी का काम मदिक होता है किसी का काम मुद्ब होता है और हर सरकार के काम करने की एक अपनी शेली होती है लेकिन मैं नर्द रहाई मोडी के बारे में कहना चाहूंगा बेहनों बाई 24 में यह हम लोगों की सरकार बनी थी उसके पहले उसका आर्चिक प्रवन्दन इस तरीके शे होता है और साथी सपर सिस्टम में बदलाओ लाकर बेऊस्था में परिवप्तर लाकर हश्टाशार पर अंकुस लगाने की जो हम लोगों कोशिस करते हैं उसी का यह परिणाम है कि महनाई हम लोगों ले में नहीं बढ़ने है बहुत बड़ी बात है गरीबी के बारे भी एक तथ्य मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ पढ़ने लिखे नोगजवानों से कुमगा कि लोग कर लें उसको वन तथ्य है पंडिक यवाहर लाल लहरू से भारफ के प्रणामंत्री मैं उनकी बहत इज़त करता हूँ हमारे पहले प्रणामंत्री थे सभी को इज़त करनी शाहिए मैं इसरे मतिंद्रा गांधी की भी इज़त करता हूँ मैं राज्यू गांधी जी की भी इज़त करता हूँ जो भी हमारा प्रणामंत्री हुआ है बहनों बाई यो मैं सभी की इज़त करता हूँ लेकिन सारे बढ़ामन्तियों ने हर शुनाओं में हर शुनाओं में कहा गरीबी हकाओ देश बचाओ इंद्रा जी ने भी कहा था गरीबी हकाओ देश बचाओ पर्क के पहले नहरू जी ने भी कहा था राजुगांधी जी ने भी कहा था और राजुगांधी जी ने भी कहा थ सो पैसा उपर से भेज़ता हूं नीशे के वड़ सोलह पैसा पहुंच पाता है यह कहा काउस समय हूं लेकिन पहनों आई हो 55 वर्षों तक अखंड हुपूमत उन लोगों की रहने के बाउजो गरीबी भारत की दूर नहीं हो पाई है लेकिन हम लोगों ने करीमी केशें दूर की है मैं अपनी बात नहीं करने जा रहा हूं नोट कर ले हमारे नौजवान अमेरिका का माना जाना यह ठिंक डैंड जिसका नाम है ब्रुकिंग इंस्यूट हाल में ही उसकी रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट में उस ब्रुकिंग इ भारत में गंभीर-गरीवी के संक्ट से बजर रहें लेकिन यह 2019 में हम लोग भारत में सरवे करने गए तो हम लोगोंने दादों तले उली डवा ली कि भारत में साहे तीन वर्सों के अंदर ही नमड़ा परिवर्तन हुआ है कि साहे साथ करोड लोग गंभीर गरीवी के संकते बाहर हो चुके हैं और भारत में केबल पाच करोड गंभीर गरीवी के संकते बुजर्मे वालों की संक् भारत के अंदर हम ऐसे हालाद पैदा करेंगे कि गरीबी रेखा के नीचे जीमन निर्वास करने वाला एक भी परिवार सेश न मचे ऐसे हालाद हम देश में पैदा करेंगे पाकिस्तान को तोड़ने का स्ट्रेग तोड़ा तो सेना के जो आप हो नहीं था यह इस स्वाल का जवाब जाए पैर वाईयो इस सवाल का कोई जवाब नहीं कोई जवाब नहीं और यकीन रखना है यकीन रखना है बहर वाईयो देश विश्वरक्षित है सीमाएं विश्वरक्षित हैं नक्सलवाद के खिलाब भी हम लोगों ने प्रभावी कारवाई की है देखा होगा पहले का नक्सलवाद है नक्सलवाद दम तोड़ रहा है ती नक्त अलाग को तमाप्त करके ही दम लेंगे बहन वाई नार्ची इसका उन्गरवाद समाप्ती के ओर है ऐसे देश नहीं चलता सीमाओं के बारे में भी मैंने साथ साथ दोतूप सब्दों में आदेश दिया है एक बार दो हजार चौदा के सितंपर में ऐसे ही मैं राप को दिन वर काम करने के बाद साथे दस बजे टेलिवीजन देख रहा तब तक ख़बर आई पाकिस्तान ने गोली चलाकर हमारे सीमा सुरक्षाबल बार शेकोटी फोर्स के बाद जवारों को माड़ा मैंने तुरंट टेलिफोन बिलाके बाद शेकोटी फोर्स के डाइरेक्टर जन्रल को पूशा यह मैं क्या देख रहा हूं टेलिवीजन देख रहा हूं उन्हों ने का आग इस सर खटना बहुत दुख़त है हो गई है सच है तो मैंने पूशा कि हमारी फोर्स ने क्या कारवाई की उन्हों ने का साथ हम लोगों ने पाकिस्तान को 16 बार सफेज जन्डे दिखाए वाई फ्लैग और यह आदेश पहले से हम लोगों को मिला हुआ है तुरंट पाकिस्तान पर गोली बच चला हो तो मैंने कहा कि यह क्या होता है सफेज जन्डा तो उन्हों एकासाब चपेज जंडे दिखाने का मतलब यह होता है ऐ पाकिस्तान हम तुम पर गोली नहीं चलाना चाहते तुम्हारे चाहते मिल बैट कर बात करना चाहते स्लैग मिटिंग करना चाहते मामले को सुलिहाना चाहते मैंने कहा कि जंडा सोलह बात दिखा जाने के बाद पाकिस्तान ने क्या जबाद दिया उन्होंने कहा किसाब अभी तक तो कोई जबाद नहीं दिया मैंने कहा आगे क्या सोचा है उन्होंने कहा जाब मैंने सोचा है कि एक बार, सत्रहवी बार और पाकिस्तान को सभेड घंडा दिखाएंगे और यह पाकिस्तान ने कोई यवाब नहीं दिया तो उसके बाद हम सीधी कारवाई पाकिस्तान के खिलाब करेंगे बैनों भाई, और मेरा भी मियाच चुछा सा इदर दर हो गया और मैंने टेलीफोन पर ही, डाइरक्टर जनल को आदेश दिया कि मेरा आदेश है, स्टेंडिंग आउडर है एक तो सत्रहवी बार पाकिस्तान को जंडा नहीं दिखाए जाएगा और आगे तक के लिए आदेश है, आगे तक के लिए आदेश है पहली गोली तो भारत की दर्ब से नहीं चलनी चाहिए लेकिन उधर चे एक भी गोली चलती है तब भारत की गोलियों को गिना नहीं जाना चाहिए बैदो भाईयों, सीमा पर हावार बदल गए पका मकाम नहीं मिला है जिनके पास अभी पका मकाम नहीं मिला है और उसके घर में खाना पकाने के लिए गैस का सिलिंडर गैस का रेक्सन भी महया कराएंगे यह हम लोगों ने अपनी खोशना पंत्र में भी बात कही है और बार बार इसी शंकल को हमारे प्रजानमंत्री गीन भी दोह रहा है लेकिन कभी कभी वह यह अश्र होता है हमारे प्रजबक्ष के नेताओं को हो किया जाता है कहते हैं चौकीडार शोर है कोई कहता है चौकीडार अहंकारी है कोई दुर्योधन कहता है कोई आपंगबाली कहता है बैन अबाल यह प्रधानमंत्री प्रहार मंत्री होता है, राफ्रपती, राफ्रपती होता है ये ज़ती नहीं होते, संस्था होते है लोक तंत्र में, यह नि संस्थाओं की प्रतिस्था संस्थाओं की करिमा जी जिरने लगती है तो लोक तंत्र कम्योर होता है लोक तंत्र जी कम्योर होता है कभी भी अदोप नहीं किकि कभी किशी को गाली दें तो का लीदे रहें आप मैं आपसे अपील कर ने अखिते कर लोक तंत्र में इस caffeine लिए जा सकता है निए लिक जा सकता है इसलिए मैं आप करना जाता हूं कि असरी चोने को भारी इमतों से भी ए दिद आप भारों की नंचनियों पर यकेंच रखना मेरे बहने वाई हो यकीछ रखना मेरे वाई हो यकीन रखना वो वारत नहीं रहा है दुनिया का कोई रेश या है आप दिखागर चला जाए आप ने देखा चीन भी दुनिया का ताकतवर्दी इसमाना जाता है जो कलाम में मामला खसा था हम लोग पीशे नहीं है टे मामला सुलज गया बेहनों भायों उनको भूपीशे हटना पड़ा हम लेशे है परोशा रखना परोशा रखना फारत माता का मस्तखम किशी भी सुड़क में जुखने नहीं दे और इतना ही नहीं हाल में सियार पीश के जवानों पर भिड़ाइन हमला करके 42 हमारे बहादूर जवानों को मार डाला उसके बाद हमारे प्रणावादी ने चटबड हम दो तीन लोगों की वैट अकबूल आकर बैट कर फैसला किया उसके बाद हमारे एर फोर्स के जवान भारत की धरती से नहीं पाकिस्तान की धरती पर जाकर आतंगवादियों का स्थाया करने में पूरी तरह से काम जाए यही धारणा की भारत यह कमजोर भारत है गरीबों का भारत है कंगालों का भारत है एक धारणा ऐसी बड़ी हुई थी लेकिन आपने भी पढ़ा होगा सुना होगा दोहजार चौदह के बाद यह धारणा पहनो भाईयों सारी दुनिया में बदल गई है अंतर रास्ती जगत में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है भारत को अब सम्मान के नजरिये से सारी दुनिया देख दी है सारी दुनिया में भारत का डंका इस समय बज़ रहा है वेलों भाईयों इसलिए मैं आपसे देश बनाने के लिए उट मांगने आ रहा हूँ आप लोगों ने नाम सुना होगा नाम सुना होगा अंतर रास्ती बुद्रा कोश अंतर रास्ती बुद्रा कोश ये कैसी एहसंस था है कि दुनिया के सारे देश इसी अंतर रास्ती बुद्रा कोश से अपने देश के लिए खर्ज पराप्त करते हैं और इकनाही ने या अंतर रास्टी मुद्राकोस नामकिया संस्था दुनिया के सभी डेशों की आर्थिक बेवस्ता वहां के बाली हालत का तमे समय पर जायजा लेखी रहनी है आपको जानकर बहुत कुछी होगी उसी अंतर रास्ती मुद्राकोश ने अपनी रिपोर्ट में कहा है बहनों भायो कि इस समय सारी दुनिया में सर्वागिक तेजी से आगे बढ़ने वाली अर्थ में अस्तारी किसी देश की है तो हमारे और आपके देर भारत की है बहनों भायो यह अंतर रास्ती मुद्राकोश ने कहा है यह हमारा यह हमारा स्टेट्मेंट नहीं है कि अंतर रास्ती मुद्राकोश ने कहा है तक्षियों के आधार पर का यह किसान के ट्रेडिक कार्ड अगर आपके पास है कि नहीं है कितने लोग पास यहां दुछा दीजे प्रणान मंतरी आवास योजना यह हम लोगों ने प्रार्म नहीं की थी प्रणान मंतरी आवास योजना भी कांग्रेस ने प्रार्म नहीं की थी लेकिन उसी कांग्रेस सरकार के शाफन काल में 2008 से लेकर 2010 तक 6 वरसों में कांग्रेस की सरकार ने पच्छिस लाख आवास बनाकर लोगों को आवंटिट किये थे लेकिन आपको यह जान का सुख़ा और शर्य होगा कि हमारी सरकार में उसी प्रणामंतरी आवास योजना के अंतरगर 2014 से लेकर 2018 समाप तो होते होते साथी चार वर्सों में एक करोड़ तीच लाख मकान बना कर जुफता के हवाली कर दिया है यह हमारे काम करने का दरीका है यह हमारे काम करने की शेहीं है नोजवान नेता है वह भी पराटी एदिक लिए रिज्टा कांग्रेस ने है मैंने भाइओ मैं आपसे पूछना चाहता है याडि कोई भारत को तोड़ने की कोशिस करता है भारत को कम्योर करने की कोशिस करता है क्या इसे राफ ग्रोई को माज़ किया जाना शाहिए लेकिन वह कहते हैं कि मैं आउंगा तो कानून को समान तो कर दूँगा मैं अभा योजी के बाद मैंने इस्टेप्मेंट जारी करके कहा था यदि हमारी सरकार बनेगी अब तो हम यह देखेंगे जो राफ द्रोह का कानून है उफ़े लिए कही पर कोईक्म् membership है तो उसकम्मेजोडी को दूर करके इतना सक्ट कानून बनाएंगे उतना सक्ट कानून बनाएएगे जेराफ्त कद्रोह करने वाले को कानून की याद आ दे, उसका कलेजा का आप याधिवाई भायो, ऐसा हम कानून बनाएगे दुनिया के टाप के दस डेसों ने हमारा भारत दोहजार चौदर में यह नमे अफ्थान पर खाड़ता बहन वाई हो लेकिन चार साथे शार वर्सों के अंदर यहारी सरकार में ऐसा काम किया है कि अंतर रास्ती मुद्राकोष यह कहता है कि भारत जो 2014 में दुनिया के टाप दस डेसों में नमे अफ्थान पर खाड़ता वो जंप लेकर आज छटें अफ्थान पर पहुन गया है और उसी अंतर रास्ती मुद्राकोष यह भी संभावना विक्त की है कि इस सच्चाई को भी नकारा नहीं जा सकता है कि कुछी महीनों के बाद हमारा यह भार चटें अस्तान से जंप लेकर सालों के बाद नहीं कुछी महीनों के बाद जंप लेकर चटें अस्तान से वह पांचें अस्तान पर पहुंच जाए मैं सारे मौजवानों को भी कहना चाहता हूँ पढ़ें लिखें लोगों को भी मैं कहना चाहता हूँ आज आप मेरी बात को यह नोट कर लेना 2030-2031 आपे मेरे बहनोगाई हो ऐसे ही आप लोगों ने हमारी सरकार को चलने का उसर दिया तो यकीन दिलाना शाहता हूँ 2030-2031 आपे दुनिया के तीन ताकटवरेश रूज, चीन, अमेरिका में से एक डेश को पीछे छोड़कर हमारा भारत दुनिया के काफ्री कंट्री ने आतर चाहता हो जाएगा इतनी देजी चार साही चार वर्तों के अंडर हम लोगोंने 13 करोड गैस करेक्सन देश वासियों को देने में कामजावी आदि थी है ये हमारे काम करने का दरीगा है ये हमारी स्टाइल आव संचनी है काम करने की शैदी है इसी देवहनों भाई यों हमारा देश जिर्दी टेजी के साथ आगे बढ़ना है से स्टांफोर्ट मिनिस्टर सा उस समय सारी योजाएं जो सारे देश पर की बनी थी उसमें हमारी भागी जागी थी और इसी बिहार में लगब हजारों कीलो मिटर स्टेट हाई वे को मैंने नेस्टल हाई वे उस समय दिलेर किया था ऐसे लोगों के साथ जाकर वे लोग कड़े हैं जो कहते हैं भारत में दो प्रधान मंत्री होने चाहिए एक यम्मू कास्वीं का प्रधान मंत्री होना चाहिए और अलग से भारत का तुपने हो गया है भारुक में दो पुना मंत्रिया है अब उन लोगों के साथ यह सब भार्वाद अद्वंदर में खड़े हैं और वहनों भाईयों मैंने देश का ज्रिह मंत्री होने के नाते दूदूख सब्दों में कहिनिया है जबू कास्मीर हमारा भारत का अभिनंग थ किसान करेडिट काड़ है तो व्याज कितना देते है अ हो चार पर देद और से स्थी कितने लोग सान कृदिट काड़ आञ नहीं है वो किसान क्रेडिट काड़ ले लेगे ले लीजिए मैं तल्विहारी बाट पेंजी कि उतावन काल में कृशी मंत्री था है ग्रिकष्चर मिनिस्टर उनकी कैडिने उसी से मैं किसान क्रेडिट कार्ड जानी हुआ और मैं आप से कहना चाहता हुआ हम लोगों ने फैसला किया इस बार कोशना पत्र बना है उसकी एक करोड रुपे तक का कर्य लेगा तो बाच साल तक उसे सुन नफीजदी प्या इंदर देना पड़ेगा सुन नफीजदी जाए यह चलेगा चलेगा कि दोड़ेगा 6,000 रुपिया मैं जानता हूं यो थाकिसान के खाते में पहुँचना है अभी नहीं पहुँचा होगा कुछ लोगों को पहुँचा होगा सबका नहीं पहुँचा हो कुछ रहां मान लिया कुछ लोगों को पहुँचा है सबका नहीं पहुँचा हो लेकिन सुन लेना सरकार बढ़ने के बाद क्योंकि कारवाई चल लए इनका मिला है उनको तो आगे का छहजार मिलेगा इनका नहीं मिला है इस बार का भी मिलेगा और अगरी बार का भी मिलेगा और यही मैं बता तू चाहे आपके पाथ 5 एकर से कम जमीन हो चाहे पांच एक अगर से अधिक जमीन हो सभी के खाते में च्छे हजार रुप्या डाल लिया जाएगा यहां को वोने फैस्टाइगा और साथ यह आपके लिए पेंसन की पेंसन आप से हर महीने कुछ न कुछ लेंगे साथ साल की उमर हो जाने के बार तीन हजार पे छोटे लगुसी मांत कितानों को और छोटे जवानों ने बारा हमारे एर्फोस के जवानों के शौर या प्राग्रम पर यह सवालिया निसा हम लगा रहे है मैं आप से पूछना चाहता हूँ गैनों भाईो क्या हमारे एर्फोस के जवानों को नातंगवाजियों को मारने के बार खड़े हों कर वाँ पर गिनना चाहिए ता 1,2,3,4,5 बहादूर यह बहादूर होता है बहादूर लासे नहीं गिना करते बेरों भाईो लास गिनने का काम तो गित्ध किया करते हैं लासे बहादूर नहीं किना करते हैं और मैं कांगर्स के लोगों से कहना चाहता हूँ और सारे बहाद गडबनन के लोगों से कहना चाहता हूँ आपको बता लगाना है कितने लोग मारेंगें तब एक रिपोर्ट इटली की मारी जानी पत्रकार फ्रांक्सिसका मरीनों उसने कहा है यह एरस्टाइफ होने के बाद मैं पाकिस्तान गई थी अपने टीम के साथ और वहाँ पर जो हमने सर्वे किया है लोगों से मूँ श्टार्ट करने के बाद घटना अफ्सल देखने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुँची हूँ मैं इस नतीजे पर पहुँची हूँ यह 170 लोग तो निश्टा रूट से बारे गए हैं आतनकवादी और बहुत सारे हाफ पीटल में इस समय भरती है जिन में से कईयों ने दब दोड़ दिया है आप देख रहे हैं बकसर खबर सच के साथ सब की बात हमारी खबरों के प्रायोजक हैं विस्वसनिया अभुशनों के बिक्रिता आरके ज्वेलर्स